बढ़ते कोरोना संक्रमन से लड़ने के लिए और जन भागीदारी सुनिशित करने के उद्देश से प्रदेश भर में मेरा मास्क मेरी सुरक्षा अभियान के शुरुआत की गई इसके चलते सुबह 11 बजे सारन बजा कर जनता को मास्क लगाने व कोविट गाइडलाइन का पालन करने का संकल्ब दिलाए गया अलिराजपुर में भी इस अभियान की शुरुआत की गई देखिए ये खास रिपोर्ट जी हाँ ये तस्वीर है अलिराजपुर जिला मुख्याले की जहाँ चार अलग-अलग स्थानों पर सारन बजा कर कुरोना से बचाओ के लिए आम जनता को मास्क व सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने का संकल्ब दिलवाए गया कलेक्टर सुर्वी गुपता ने खुद लोगों को मास्का वितरन किया और दुकानों के बहार गोले बनवाए हलाकि जिन स्थानों पर कलेक्टर वा अन्य अधिकारी मौजूद रहे सिर्फ वहीं पर निर्देश का पालन हुआ बाकि अन्य चराहों पर तो लोगों को ये तक पता नहीं था कि यह सारन क्यों बजाय जा रहा है वहीं आदिवाजी समाज के पारंपरिक तहवार भगोरिया में लोग इस अभियान की धजियां उड़ाते नजर आए यहां न तो सोशल डिस्टेंसिंग का और न ही मास्क लगाने का पालन किया गया कलेक्टर सुर्वी गुपता ने बताया कि सारन बजा कर जनता को यह बताया गया कि कोरोना से बचाओ के लिए मास्क लगाना जरूरी है शाम को साथ बजे भी सारन बजाय जाएगा इसका उदेश लोगों में जागरुपता लाना है दुकानों के बाहर गोले भी बनाएगा है वैपारिक रश्नकांत महेश्वरी ने कहा कि मास्क पहनने वर सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें करने के लिए शासन ने साइरन बजाया उन्होंने कहा कि शहरी छेत्रों में इसका असर दिखाई दे रहा है लेकिन ग्रामिन जंता मास्क का उपियोग नहीं कर रही है कुल मिलाकर देखा जाये तो अलिराजपूर में करोना को लेकर एक तरफ जहां जंता को जागरुक करने के लिए प्रशासन सडकों पर उत्रा वहीं दूसरी तरफ भगोरिया में कोरोना गाइडलाइन के नियमों की धजियां उड़ती दिखाई दी ब्योरो रिपोर्ट, MP News, अलिराजपूर